हेलो क्लास सिक्स बेटा chapter number eleven three dimensional shapes today we are continuing और पार्ट थर्ड की इस वीडियो में वेरी इंपॉर्टेंट आज क्वेश्चन हम करेंगे। नेट से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत इजी होता है इस टाइप के क्वेश्चंस को करना। तो आई होप आप इस वीडियो को बहुत अच्छे तरीके से देखेंगे और सभी टर्म्स को और क्वेश्चंस को अच्छी तरह समझेंगे। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है बेटा व्हाट्सएप ग्रुप पर हमें मैसेज कीजिएगा, आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करा देंगे। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो चलिए स्टूडेंट जानते हैं नेट क्या होता है। नेट आपने पढ़ा हुआ होगा कभी, नेट मीन जाल होता है, लेकिन ये क्या है यहाँ पर? नेट से जो यहाँ पर मीनिंग है एक तरह का आपका डायग्राम है, ठीक है। क्या है डायग्राम? इस तरह का डायग्राम है, मान लीजिए जैसे आपका एक यहाँ पर एक डाइस दे रखा है, एक डाई है आपके पास। डाई क्या होता है? ये डाई वो होता है जो आप लूडो वगैरह खेलते हैं, उसका जो गिट्टा होता है, तो आप देखिए उस पर जो उसके गिट्टे पर है ना, क्यूब जो होता है वो, उस पर कुछ पॉइंट्स लगे होते हैं, ठीक है। तो वो points one two three four five six होते हैं, ठीक है। तो कभी आपने सोचा है कि अगर हम उस जो पैटर्न बना हुआ है उस पैटर्न को ओपन कर दें तो एक हमारे पास फिगर प्राप्त होगी, है ना, एक तरह की एक डायग्राम निकल के आएगा। तो वो जो डायग्राम बन के हमें मिलता है वो एक तरह का नेट होता है। तो वो किस किस तरह से बन सकते हैं, किस तरह की प्रोसेस होती है, उसके बारे में आज पढ़ने वाले हैं। इसी तरह से एक एग्जांपल और भी देता हूँ मैं आपको। आपके घर में किसी तरह का, जैसे मान लीजिए एक बॉक्स है, पेंसिल बॉक्स मान लीजिएगा, या एक चाय की पत्ती का डब्बा है आपका जो मार्केट से आता है, है ना, बॉक्स के रूप में, ये हो गया। तो इनको आप कट करके अलग-अलग कर दीजिए, लेकिन उनके कुछ एजेस एक से एक साथ जुड़े होने चाहिए। तो वो जो एक हमारे पास ये डायग्राम यानी शेप प्राप्त होगी, शेप मिलेगी हमें, वो शेप हमें क्या कहलाएगी, नेट्स कहलाएगी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर आपको दिखा रखा है। देखिए ये क्यूब था, इसको हमने अगर ओपन कर दें, ठीक है, तो इसके पार्ट्स को अलग अलग करने पर इस तरह से हमें मिलेगा। तो ये नेट है एक तरह का, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं नेट्स में। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, कुछ और देखते हैं इसके बारे में। तो इसको देखते हैं यहाँ पर नेट के बारे में क्या बताया गया है। A flat shape that can be folded to make a solid shape. एक ऐसी शेप जिसको फोल्ड करने पे आपका एक सॉलिड शेप मिलेगी, वो नेट होता है। नेट क्या होता है एक्चुअल में? नेट A net of a three dimensional shape is the outline. एक Three Dimensional शेप होती है नेट किसी जो हमारा सॉलिड शेप है of its faces joint together from which shape can be formed. वो जिस तरह से बनी होती है उस तरह के फेसेस को ज्वाइन करने से, ठीक है। तो यहाँ पर एक एक्टिविटी है, इसको आप देख लीजिएगा, इसको मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, सीधा सीधा मैं आपको ले जा रहा हूँ नेक्स्ट पेज पर और देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस पेज पर। तो यहाँ पर आपको कुछ नेट्स बनाकर दिखाए गए हैं। देखिए इस पिक्चर्स में पिरामिड विद स्क्वायर बेस। तो इसको जब आप ये जो फेसेस हैं इसके ट्रायंगल वाले, जब इसको ओपन करेंगे तो बीच में आपका क्या मिलेगा, आपको स्क्वायर मिलेगा, ठीक है, बीच में स्क्वायर मिलेगा और ये चारों तरफ आपको ट्रायंगल मिलेंगे। इस तरह सिलेंडर का अगर नेट देखें आप तो ये दो फिगर मिलती हैं आपको। कोन का आपको अगर नेट निकालना हो तो इस तरह का नेट होता है। तो ये सब चीज़ें हैं यहाँ पर, शेप को हमें समझना ज़रूरी है यहाँ पर, ठीक है बेटा। तो शेप अगर आपको समझ में आ गई तो ना आप नेट इजीली बता देंगे। तो यहाँ पर एक्सरसाइज इलेवन बी हम करने वाले हैं, चलिए इसके बारे में देखते हैं क्या चीज़ है। For each net name the three D shape. देखिए हम इन नेट से कौन सी शेप बना सकते हैं। जब देखिए इस दोनों फेस को हम क्या करेंगे, फोल्ड करेंगे और इस फेस को फोल्ड करेंगे, फिर इस फेस को फोल्ड करेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगी फिगर, इस तरह की एक फिगर मिलेगी और इसको हम क्या बोलते हैं, ये हमारा बनता है क्यूबॉइड, ठीक है। तो हमारे पास क्या मिला, क्यूबॉइड, ठीक है, क्यूबॉइड मिलेगा। तो ये हमारे पास आंसर बन जाता है, ठीक है। इसी तरह से बी वाला हमारे पास क्या है, जब ये ट्रायंगल वाली जो हमारी फेसेस हैं इनको हम ज्वाइन करते हैं फोल्ड करके तो हमारे पास इस तरह की फिगर बनेगी जो मैंने आपको ऊपर अभी बताई थी। यहाँ देखिएगा सेम ये फिगर है, ये वाली फिगर मिल जाएगी और ये क्या होता है, पिरामिड विद स्क्वायर बेस, तो ये हो जाएगा आपका। थर्ड क्या है, इसी तरह से ये वाला है आपका, ये भी आपका पिरामिड बनेगा विद रेक्टेंगल बेस बन जाएगा क्योंकि इसके बीच में क्या है, ये रेक्टेंगल है, ठीक है। और डी है हमारा, जब इसको आप फोल्ड करेंगे, ठीक है, तो आपका क्या बन जाएगा, क्यूब बन जाएगा, ठीक है बेटा। तो ये हमारे पास हो गए। तो फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। सेकंड क्वेश्चन है match the names of three D shape with their nets. हमें क्या करना है, नेट से आ, नेम को मैच करना है। तो सबसे पहले देखिए हम देखते हैं सिलेंडर, जो इजी इजी है, मैं आपको पहले वो बता रहा हूँ जिससे आपको एकदम समझ में आ जाएगा। देखिए सबसे पहले इसको थोड़ा क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। चलिए देखिए सिलेंडर, सिलेंडर हमारे पास ये बन जाता है, ठीक है। कोन का सबसे नीचे दे रखा है, इसी के नीचे वाला कोन हो जाएगा, क्यूब सॉरी ये कोन हो जाएगा, ठीक है। क्यूब का हमारे पास दिस वन ये हो जाएगा, इसको फोल्ड करेंगे, ये मैंने आपको बताया था, ठीक है। क्यूबॉइड, क्यूबॉइड का हमारे पास ये हो जाएगा, ठीक है, अभी हमने बताया था आपको, तो फोल्ड करेंगे इसको। अब बचा हमारे पास क्या, ट्रायंगुलर प्रिज्म और स्क्वायर पिरामिड। तो स्क्वायर पिरामिड में आपका जो बेस होगा वो स्क्वायर होगा, ठीक है, और ट्रायंगुलर प्रिज्म ये बन जाएगा जिसके बीच में ट्रायंगल होगा, और ये आपका बच गया है फर्स्ट वाले से। तो ये एक मिनट, ये गलत हो गया, एफ ट्रायंगुलर पिरामिड टेट्राहेड्रन वाला, ठीक है। तो ये बनेगा, एक चीज़ क्या थी हमारे पास, ये बन गया स्क्वायर पिरामिड, स्क्वायर पिरामिड आपके पास ये बनेगा, ठीक है। देखो इसका बेस हमारा स्क्वायर होगा और ट्रायंगुलर पिरामिड हमारा आपका ये बन जाएगा। तो ये सब ये बन गया है आपका। तो ये हमने मैचिट कर दिए हैं बेटा, ठीक है, इनको आप कर लीजिएगा और नीट एंड क्लीन अपनी नोटबुक में राइट कर लीजिएगा। तो एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है, चैप्टर कंप्लीट हो गया आपका ये। तो बस आज के लिए इतना ही। कोई प्रॉब्लम आती है बेटा व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज कीजिएगा। Thank you.